Hello friend, welcome to another video. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे gujarat fluorochemicals. तो फ्रेंड, अगर हम पिछले फाइव ईयर की बात करें तो कंपनी ने अपने इन्वेस्टर को शानदार रिटर्न बना के दे रखा है, अप्रॉक्स 286% का रिटर्न दिया है। अगर हम पिछले वन ईयर की बात करें तो कंपनी का शेयर अभी ट्रेड कर रहा है अपने हायर वैल्यू से लगभग 20% के डिस्काउंट पे। तो फ्रेंड, आगे हम वीडियो में कंपनी का फंडामेंटल देखते हैं। अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो कंपनी का मार्केट कैप है 32,000 करोड़ के आसपास। अगर पी रेशियो की बात करें वो निकल के आ रहा है 26.24 के आसपास और इंडस्ट्री पे निकल के आ रहा है 18.45 के आसपास। तो मीन्स जो इंडस्ट्री पी से अभी कंपनी का पी हायर वैल्यू पर ट्रेड कर रहा है। अगर हम कंपनी के ऊपर कर्ज की बात करें तो कंपनी के ऊपर कर्ज ना के बराबर है, वो निकल के आ रहा है 0.27 के आसपास। अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो वो निकल के आ रही है 27.19 के आसपास। अगर हम ईपीएस की बात करें तो वो निकल के आ रही है 111 की प्राइस के आसपास। और डिविडेंड यील्ड कंपनी की काफ़ी कम है और बुक वैल्यू कंपनी की 502 के आसपास निकल के आ रही है और फेस वैल्यू कंपनी की 1 है। अब हम कंपनी का फाइनेंशियल चेक करेंगे तो सबसे पहले हम रिवेन्यू देखते हैं, क्वार्टरली रिवेन्यू देखते हैं। तो क्वार्टरली रिवेन्यू में कंपनी की शानदार यहाँ पे हमको ग्रोथ दिख रही है। अगर हम ईयरली रिवेन्यू चेक करें तो ईयरली रिवेन्यू में भी हमको कंपनी का शानदार ग्रोथ दिख रहा है। अगर हम इसका प्रॉफिट चेक करें तो क्वार्टरली पे हमको प्रॉफिट लगातार कुछ क्वार्टर से गिरते हुए नज़र आ रहा है। अगर हम ईयरली प्रॉफिट चेक करें तो कंपनी का जो ईयरली प्रॉफिट है वो शानदार तरीके से बढ़ रहा है। अब हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करते हैं। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करेंगे, सबसे पहले हम जून 2022 के देखते हैं तो प्रमोटर के पास अप्रॉक्स 66% का स्टे बना है और रिटेलर के पास अप्रॉक्स यहाँ पर बना है 25.58 का स्टे। अगर म्यूचुअल फंड की स्टे देखें यहाँ पे 4.23 के आसपास है, एफआई वाले की स्टे लगभग 4% के पास है, डोमेस्टिक की स्टे यहाँ पे बहुत कम है। अगर हम इस बार जून के क्वार्टर के साथ इसका कंपेयर करें तो प्रमोटर की क्वांटिटी यहाँ पे लगभग 2% कम हो चुकी है और रिटेलर की क्वांटिटी यहाँ पे 1% कम हो गई है। लेकिन एफआई वालों की क्वांटिटी में यहाँ पे 2% का इंक्रीमेंट दिख रहा है और म्यूचुअल फंड की क्वांटिटी में अप्रॉक्स 2% का यहाँ पे इंक्रीमेंट दिख रहा है। ये हमारे लिए अच्छी बात है। जो भी शेयर यहाँ से बेचे गए एफआई और म्यूचुअल फंड वालों ने बाई कर लिया है और डोमेस्टिक वालों ने भी अपनी क्वांटिटी लगभग थोड़ा बढ़ा ली है। अगर हम इस बार के मार्च के साथ इसका कंपेयर करें तो यहाँ पे हमको साफ-साफ नज़र आ रहा है कि प्रमोटर के पास स्टे बिल्कुल सेम बना है, लेकिन रिटेलर वालों ने जो भी शेयर बेचे हैं एफआई और म्यूचुअल फंड वालों ने बाई कर लिए हैं। तो फ्रेंड, अब हम करेंगे कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने gujarat fluorochemicals का वीकली चार्ट लगा दिया है। अगर मैं शेयर की करंट प्राइस की बात करूं तो वह चल रही है 2800।
99 के आसपास। तो फ्रेंड अगर हम देखें शेयर ने अपना बॉटम लगभग 2700 की प्राइस में बनाया था। यहाँ पर शेयर ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया था, उसके बाद ये शेयर ऊपर जाता है, फिर नीचे की ओर करेक्शन होके आ रहा है। लेकिन अगर हम देखें तो यहाँ से शेयर ने फिर से सपोर्ट की तरह काम कर रखा है। तो शेयर का प्राइस यहाँ से सपोर्ट लेके अप्रॉक्स 3500 की प्राइस में पहुँचा था। उसके बाद फिर शेयर के प्राइस में यहाँ पर करेक्शन हो रही है। तो हमें लगता है कि आने वाले समय में शेयर को यहाँ से फिर से सपोर्ट मिलना चाहिए, ये अपना रिसेंट वाला हाई को फिर से टच करेगा। तो फ्रेंड अगर मैं इसका 200 डेज़ का मूविंग एवरेज देखूं तो वो भी इसी प्राइस के आसपास निकल के आ रहा है, अप्रॉक्स 2900 के आसपास। तो उससे नीचे अभी शेयर ट्रेड कर रहा है। तो मैं आपसे यही कहूँगा, जब तक शेयर अपने 200 मूविंग एवरेज से ऊपर ना ट्रेड करें तो आप इस शेयर में एग्रेसिव होकर एंट्री मत बनाइए। तो फ्रेंड अगर आप इस समय कुछ शेयर यहाँ पे बाय करना चाहते हैं तो अपनी क्वांटिटी का इस जगह पे 30% एक्यूमुलेट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे शेयर को सपोर्ट मिल रहा है। अगर शेयर के प्राइस में थोड़ा और गिरावट होती है, अप्रॉक्स शेयर का प्राइस यहाँ पे आपको 2800 के प्राइस में मिलता है, तो आप अपनी क्वांटिटी का फिर से यहाँ पे 30% लगा दीजिए। तो फ्रेंड अगर हम आरएसआई इंडिकेटर को देखें तो आरएसआई इंडिकेटर अभी ट्रेड कर रहा है लगभग 44 के आसपास। जब भी आरएसआई इंडिकेटर 30 के आसपास पहुंचता है शेयर के लिए तो शेयर में काफ़ी अच्छा यहाँ से रनअप देखने के लिए मिल सकता है। तो मीन्स अगर आरएसआई थोड़ा नीचे आता है तो वो प्राइस हमारे निकल के आ रही है 2800 से 2700 के आसपास। अगर आपको शेयर इस जोन में मिल जाता है तो आपके लिए बेस्ट बाइंग जोन होगा, क्योंकि यहाँ पे शेयर को मल्टीपल टाइम सपोर्ट मिल रखा है। अगर मैं शेयर के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस की बात करूं तो शेयर के लिए जो फर्स्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 3200 की प्राइस। उसके बाद जो सेकेंड रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो निकल के आ रही है शेयर के लिए 3500 की प्राइस। तो फ्रेंड अब मैं इसकी एनालिसिस डेली चार्ट पे करता हूं। तो फ्रेंड मैंने gujarat fluorochemicals का डेली का चार्ट आपके सामने लगा दिया गया है। अगर मैं नीचे वाले जोन को देखूं तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह ये जोन काम कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर बायर एक्टिवेट है। जब भी शेयर की प्राइस यहाँ पे आती है तो बायर इस प्राइस को ऊपर की ओर ले जाते हैं। तो इस बार भी ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर शेयर की प्राइस आई है और इस बार भी बायर इसे ऊपर की ओर ले जाए, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं चार्ट में देखूँ 2022 से यहाँ पे इसी जोन में ये सपोर्ट लेते हुए आ रहा है। तो फ्रेंड अगर मैं 100 डेज़ और 200 डेज़ का मूविंग एवरेज देखूं तो शेयर की प्राइस अभी उससे नीचे ट्रेड कर रही है। That means अभी शेयर थोड़ा वीक ही हमको नज़र आ रहा है चार्ट में। अगर मैं इसका 100 डेज़ और 200 डेज़ का मूविंग एवरेज देखूं तो निकल के आ रहा है 3100 की प्राइस के ऊपर। तो शेयर को हम तभी बुलिश मान सकते हैं जब ये अपना 200 और 100 डेज़ का मूविंग एवरेज क्रॉस करके ऊपर की ओर जाएगा।
तो फ्रेंड, मैंने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस वीकली चार्ट में तो बताया है, वही यहाँ पे भी निकल के आ रहे हैं। सपोर्ट इसका निकल के आ रहा है 2800 की प्राइस, सेकंड सपोर्ट निकल के आ रहा है 2700 की प्राइस। अगर आपने शेयर को इस जोन में एक्यूमुलेट किया तो उसके बाद ये शेयर आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न दे के जा सकता है। अगर मैं आरएसआई इंडिकेटर को यहाँ पे चेक करूँ तो आरएसआई भी अभी हमको दिख रही है 57 के आसपास। अगर शेयर के प्राइस में थोड़ा करेक्शन होता है तो आरएसआई भी थोड़ा नीचे पहुँच जाएगी 50 और 40 के आसपास, तो शेयर का प्राइस पहुंच जाएगा 2800 या 2700 के आसपास। तो यही जोन आपके लिए बेस्ट बाइंग जोन है। तो फ्रेंड, अगर आपकी जो बाइंग पोजीशन है ऊपर के बाइंग प्राइस में है तो आप देखिए जब शेयर 200 और 100 डेज़ का मूविंग एवरेज को क्रॉस कर दे उसके बाद आप शेयर में अपनी पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि उससे पहले यह शेयर वीक ही हमको नज़र आ रहा है। आपके लिए जो यहाँ पे पोजीशन बनाने का समय होगा वो होगा शेयर के लिए 3100 के आसपास। अगर आप अपनी एवरेज को डाउन करना चाहते हैं तो आप शेयर को 2700, 2800 की प्राइस में बाई कीजिए, क्योंकि यहाँ पर शेयर के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। उससे ऊपर आप इसको बाई मत करिए, या तो आप इसको तभी बाई करिए जब अपना ये 100 डेज और 200 डेज के मूविंग एवरेज को क्रॉस कर दे, वो निकल के आ रहा है 3100 के आसपास। तो फ्रेंड, अगर आप इस शेयर में फ्रेश पोजीशन बनाते हैं, अगर आप आपका एवरेज 2900 है, आपके लिए जो फर्स्ट टारगेट निकल के आएगा वो निकल के आएगा 3200 के आसपास। अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी करते हैं तो आपको यहाँ पर अप्रॉक्स 11% का प्रॉफिट दिख रहा है। उसके बाद आपके लिए शेयर के लिए जो सेकेंड टारगेट निकलेगा वो निकलेगा 3500 के आसपास, तो आपको यहाँ पे लगभग 20% का प्रॉफिट हो जाएगा। थर्ड टारगेट आपको बताऊं तो शेयर के लिए निकल के आ रहा है 3700 की प्राइस, तो यहाँ पे आपको लगभग 29% का प्रॉफिट इस शेयर से हो सकता है। और फोर्थ टारगेट अगर शेयर अपना ऑल टाइम हाई छूता है तो आपको शेयर में यहाँ से अप्रॉक्स 50% का प्रॉफिट हो सकता है। फ्रेंड, शेयर यहाँ पे कुछ टाइम तक समय बिताता है, अच्छे रिजल्ट अपने पेश करता है, तो यहाँ से शेयर में और भी ज़्यादा तेज़ी आपको देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। तो स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद की रिसर्च जरूर करिए, चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी कंसर्न कर सकते हैं। फ्रेंड, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही कमेंट सेक्शन में कमेंट करके यह भी बताइए कि आपको नेक्स्ट एनालिसिस किस शेयर के ऊपर चाहिए।